दोस्तों, सीरियल Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein सभी के हाथ लग चुका है Nishikant काका के खिलाफ सबसे बड़ा सबूत। सभी को मालूम पड़ चुका है कि Nishikant काका ने ही पैसे देकर लगवाई थी दुकान में आग। जी हाँ दोस्तों, सीरियल Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein आगे देखना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, लेकिन आगे देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, सीरियल में हमें देखने मिलने वाला है कि सभी की दुकान में आग लगने की वजह से सभी पूरी तरह से टूट जाती है। ईशान उसकी मदद करता है और ईशान का हाथ भी जल जाता है, जिसके वजह से यहाँ पर सभी को रीवा के ताने भी सुनने पड़ते हैं। सभी की दुकान में आग लगने की वजह से और ईशान का हाथ जल जाने की वजह से सभी जो है पूरी तरह से टूट जाती है। सभी जो है ईशान के लिए फिक्रमंद होती है, वहीं जो है अपनी दुकान के जल जाने पर वो बहुत ही ज़्यादा लाचार महसूस करती है, जिसके बाद जो है सभी अपना होश खो बैठती है और रोडों पर ऐसे ही चलने लगती है। सभी सड़कों पर चलती है तो उसका ध्यान जो है सड़क के किनारे पर जाता है, जहां पर वो Nishikant को एक शख्स को पैसे देते हुए देखती है। Nishikant यहाँ पर उसी आदमी को पूरे पैसे देता है जिस आदमी ने जो है सभी की दुकान में आग लगाई थी। उसके आधे पैसे देने बाकी होते हैं तो Nishikant जो है आग लगाने के बाद उसको आधे पैसे देता है और सभी यहाँ पर छुपकर Nishikant और उस आदमी के पूरी बातें सुन लेती है, जहाँ पर Nishikant जो है उस आदमी को ये कहते हुए नजर आता है कि तुमने अपना काम बहुत अच्छे तरीके से किया, तुमने आग बहुत अच्छे से लगाई, जिसकी वजह से जो है उसकी दुकान में कुछ नहीं बचा। सभी ये सारी बातें सुन लेती है और साथ में जो है उनकी वीडियो भी रिकॉर्ड कर लेती है। अब कहानी में आगे देखना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, जहां पर सभी जो है ये रिकॉर्डिंग जो है सीधे ईशान को बताने वाली है। वीडियो देखने के बाद जो है ईशान के होश पूरी तरह से उड़ जाएंगे, उसे यकीन नहीं आएगा कि Nishikant काका ऐसा कैसे कर सकते हैं, कोई इतना नीचे कैसे गिर सकता है। जिसके बाद जो है ईशान पूरी तरह गुस्से में आ जाता है और इसके बाद जो है वो Nishikant काका के पास पहुंच जाता है। Nishikant काका के पास पहुंचने के बाद जो है ईशान उनके ऊपर बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है और यहाँ तक कि ईशान हाथ भी उठाने वाला होता है, लेकिन यहाँ पर ईशान का हाथ जो है सभी रोक लेती है। और यहाँ पर सभी जो है Nishikant से कहती है कि आखिर मैंने आप लोगों का क्या बिगाड़ा है, क्यों मुझे आप चैन से जीने नहीं दे रहे हो। और यहाँ पर सभी कहती है कि वैसे भी आप जो चाहते थे मैं वही कर रही हूँ, मैं जो है पुणे शहर हमेशा के लिए छोड़कर जा रही हूँ। ईशान कहता है कि सभी तुम ये क्या कह रही हो, मुझे समझ नहीं आ रहा है। जिसके बाद जो है सभी कहती है कि मेरे यहाँ रहने से सभी को प्रॉब्लम है, यहाँ तक कि रीवा मैम ने भी मुझे बहुत कुछ सुनाया है इस बारे में और उन्हें भी मेरे यहाँ रहने से प्रॉब्लम है, तो तुम तुम्हारी जिंदगी जियो और मैं हमेशा के लिए ये शहर छोड़कर जा रही हूँ। जिसके बाद जो है ईशान सभी से कहता है कि रीवा ने तुमसे क्या कहा सभी, मुझे सच सच बताओ। सभी ईशान से कुछ नहीं बोलती और वहां से चली जाती है। वेल दोस्तों, आपको क्या लगता है कि यहाँ पर ईशान जो है सभी को जाने से रोक पाएगा या फिर उसके सामने जब रीवा की हकीकत सामने आएंगी तो वो रीवा के साथ क्या सलूक करेगा? आपको क्या लगता है comment करके ज़रूर बताना। जाते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक comment एंड शेयर जरूर कर देना। सो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगली किसी वीडियो में।